सोशल मीडिया एक ऐसा प्लाटफॉर्म है जो आपको अपनी बात रखने की आजादी तो देता है लेकिन साथ साथ एक जिम्मेदारी भी आप पर आती है कि आप जब बोलें तो सोच समझ कर बोलें क्यूंकि आपकी बात दुनिया भर में हर कोई सुन रहा है हर कोई पढ़ रह है लेकिन शायद विवेक औब रॉय ने सोशल मीडिया की सेंसिटिविटी को समझा नहीं है विवेक औब रॉय ने एक बेहत शर्मनाक हरकत कर दी है जिसकी जितनी निंदा की जाए कम है विवेक औब रॉय ने एक कोलाज अपने सोशल नेट्वरकिंग साइट पर ये भी जानते हैं कि चुनाव के बाद हो रहे एकजिट पोल में कहा जा रहा है कि एक बार फिर से एंडी एस सरकार बना सकती है यानि कि इस बार फिर से नरेंद्र मोधी प्रधान मंत्री बन सकते हैं चारों तरफ कुछ ऐसा ही एकजिट पोल दिखाया जा रहा है नरेंद् मीडिया पर रख दिया वो भी चुनाव और पॉल से ही जुड़ा हुआ है दरसल इस पोस्ट में एक कोलाज दिखाया गया है जिसमें पहले एश्वर्या और सलमान की तस्वीर है उस पर लिखा हुआ है ओपीनियन पॉल कोलाज में दूसरी तस्वीर विवेक और एश्वर्या की है जिस पर लिखा हुआ है एक्जिट होल और फिर तीसरी तस्वीर अभीशेक एश्वर्या और आराध्या की है जिस पर लिखा हुआ है रिजल्ट विवेक और रॉय हम यहां पर आपसे यह कहना चाहेंगे कि आपको कोई हक नहीं है किसी की भी निजी जंदगी को उसके पूछे बिना इस तरीके से ट्विटर पर उचालने का एश्वर्या आपका अतीद थी इसका यह मतलब नहीं है कि आप एश्वर्या राय बक्चन की निजी जंदगी का इस तरीके से मजाख उडाएंगे कम से कम तस्वीर में दिख रही छोटी सी बच्ची आराध्या की ही कर ली होती जाते जाते फिर कहेंगे कि विवेक की इस हरकत की जितनी निंदा की जाए कम है पाइनल काट न्यूज टेस्क